Hello everyone, this is Kanishka, welcome back to the channel. आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं determination of output and employment, जो कि क्लासिकल्स के अकॉर्डिंग होने वाला है। तो Classical Theory हमने अच्छे से डिटेल में पढ़ ली है, उसकी सारी अजम्पशन भी। अब देखते हैं कि वहाँ पे Classical Theory में आउटपुट एंड Employment का equilibrium कैसे निकलता है। तो सबसे पहले आउटपुट और Employment का रिलेशनशिप देख लेते हैं। तो output is a function of employment. Output जो होता है, जो हमने क्यू से डिनोट किया है, ये एक फंक्शन है Employment का। तो Q is equals to F multiply में एन। तो क्यू है हमारा आउटपुट एंड फंक्शन एफ से डिनोट किया है एंड एन Employment है। तो जैसे ही ये वाला फंक्शन हमने लिखा Q is equals to function of N, तो जैसे ही Employment बढ़ता है उससे हमारा आउटपुट बढ़ता है। पर आफ्टर सम टाइम क्या होता है, Employment बढ़ने से भी हमारा आउटपुट कम होता है क्योंकि डिमिनिशिंग रिटर्न स्टार्ट हो जाते हैं। अगर हम Employment बढ़ाते रहेंगे एक स्टेज के बाद, यहाँ पे एन हमने एक्स एक्सिस पे लिया है एंड वाई एक्सिस पे आउटपुट लिया है, तो एन हम बढ़ाते जा रहे हैं बढ़ाते जा रहे हैं, पर एक टाइम के बाद हमारा आउटपुट बढ़ना बंद हो जाएगा, कांस्टेंट होके फिर डिमिनिश होना स्टार्ट हो जाएगा। और ये क्यों होता है? क्योंकि डिमिनिशिंग रिटर्न्स आ गए हैं, क्योंकि Employment अब इतनी हो गई है, हमने इतने लोग रख लिए हैं, इतने वर्कर्स रख लिए हैं कि अब वो फिर काम चोरी करना स्टार्ट कर देंगे, तो हमारा आउटपुट निकलना बंद हो जाएगा, तो आउटपुट फिर नेगेटिव रिटर्न्स में आ जाएगा। आगे देखते हैं अब Labour Market Equilibrium. अब हम क्लासिकल के केस में तीन तीन equilibrium पढ़ेंगे, labour market Labour Market Equilibrium, Goods Market Equilibrium and Money Market Equilibrium. तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Labour Market Equilibrium से। तो लेबर की मार्केट जब equilibrium में कब होगी, जब demand for labour supply of labour के इक्वल होगा। तो demand of labour and supply for labour ये वेजेस के थ्रू इक्वल होगा। कैसे? हम सबसे पहले डिमांड फॉर लेबर समझते हैं। तो डिमांड फॉर लेबर को हमने डीएल से डिनोट किया है, तो इसका नेगेटिव रिलेशन होता है रियल वेज रेट से। जो हमारी रियल वेजेस हैं अगर वो बढ़ती हैं तो हमारी डिमांड लेबर की कम हो जाती है, एंड अगर वो कम होती है तो डिमांड बढ़ जाती है। ये प्रोड्यूसर पॉइंट ऑफ व्यू से है, प्रोड्यूसर डिमांड करता है लेबर की, तो ये नेगेटिव है रियल वेज रेट से, तो नेगेटिव फंक्शन आ जाएगा इसका। ऐसे हम इसका डायग्राम बना लेंगे। जैसे ही वेजेस कम होती हैं डिमांड ज़्यादा कर लेंगे प्रोड्यूसर्स लेबर की, एंड जैसे ही ऐसे वाइसा वर्सा जैसे ही वेजेस बढ़ती हैं तो लेबर को फायर कर दिया जाएगा, डिमांड उनकी कम हो जाएगी प्रोड्यूसर के द्वारा। तो लेबर को कम करते ही, वेजेस को कम करते ही लेबर हायर कर ली जाएंगी, तो डिमांड फॉर लेबर बढ़ जाएगी इस केस में। एंड वेजेस बढ़ते ही लेबर को फायर कर दिया जाएगा, जो काम पे थे उसको निकाल दिया जाएगा, तो इस केस में demand for labour downward sloping बनेगा, नीचे आ जाएगा। तो डाउनवर्ड स्लोपिंग बनेगा क्योंकि नेगेटिव रिलेशन है वेजेस एंड लेबर के बीच में। एंड अब सप्लाई फॉर लेबर देखते हैं, तो सप्लाई ऑफ लेबर का पॉजिटिव रिलेशन होता है रियल वेज रेट से। अब लेबर की सप्लाई कौन करता है?
सप्लाई लेबर की वर्कर्स ही करते हैं ना, जो लेबर है वो सप्लाई करेगी, अगर वो मार्केट में होगी तभी तो सप्लाई उसकी बढ़ेगी। तो लेबर कितनी अवेलेबल है या कितनी नहीं है वो सप्लाई ऑफ लेबर से हम पता करते हैं। तो ये रियल वेज रेट का पॉजिटिव रिलेशन होता है। कैसे? जैसे ही वेजेस बढ़ जाती हैं तो सप्लाई ऑफ लेबर बढ़ जाती है। अब लोगों को पता चल गया कि ज़्यादा वेजेस मिल रही हैं तो वो सप्लाई भी ज़्यादा कर देंगे, मतलब अपनी जो अवेलेबिलिटी है वो बढ़ा देंगे, तो सप्लाई ऑफ लेबर यहाँ पे बढ़ जाएगी। एंड अगर वेजेस कम होती हैं तो वहीं पे अवेलेबिलिटी वो कम कर देंगे, क्योंकि कम वेजेस पे कोई काम नहीं करना चाहता, इसलिए वहाँ पे सप्लाई ऑफ लेबर कम हो जाएगी। तो यहाँ पे पॉजिटिव रिलेशन है रियल वेज रेट से, जैसे ही वेजेस बढ़ती हैं सप्लाई बढ़ जाती है, जैसे ही वेजेस कम होती हैं सप्लाई कम हो जाती है लेबर की। तो यहाँ पे ये अपवर्ड स्लोपिंग बनेगा सप्लाई का, तो supply for labour upward sloping बनेगा। अब हम देखते हैं labour market equilibrium through wages. Wages के थ्रू Labour Market equilibrium में कैसे आती है? जब demand for labour and supply of labour equal होते हैं। तो यहाँ पे हमने प्लॉट कर दिया डिमांड फॉर लेबर का कर्व एंड यहाँ पे हमने वही प्लॉट कर दिया सप्लाई ऑफ लेबर का कर्व। अब ये equilibrium पॉइंट पे कब आ रहे हैं? जब ये दोनों इंटरसेक्ट हो रहे हैं। तो जहाँ पे इंटरसेक्शन है इनका, यहाँ पे equilibrium पॉइंट आ गया। और ये किसके थ्रू हुआ है? वेजेस के थ्रू। मतलब ये वाली वेजेस जो डब्ल्यू हैश है, तो डब्ल्यू हैश वाली वेजेस इतनी है जिस पे सप्लाई भी हो रही है लेबर की एंड डिमांड भी इक्वल है, दोनों चीज़ें इक्वल है, डिमांड भी प्रोड्यूसर कर रहे हैं एंड उतनी ही सप्लाई अवेलेबल है इस वेजेस पे। अगर वेजेस इससे नीचे या ऊपर आती हैं, डिसइक्विलिब्रियम का केस होता है, तो वो हम अभी देखते हैं। तो यहाँ पे क्लासिकल एज्यूम करते हैं there is wage price flexibility in the economy, जो हमने अजम्पशन में भी पढ़ा था कि क्लासिकल एज्यूम करते हैं कि वेजेस की फ्लेक्सिबिलिटी होगी और प्राइजेस की फ्लेक्सिबिलिटी होगी। मतलब क्या है कि वेजेस ऊपर नीचे जा सकती हैं, जैसे ही वेजेस ऊपर नीचे जाएंगी तो मार्केट फोर्सेस उसको दोबारा से वर्क पे लग जाएंगी एंड equilibrium पे ले आएंगी। एंड वैसे ही प्राइजेस का केस, प्राइजेस जैसे ही अप या डाउन जाते हैं, फ्लेक्सिबल हैं प्राइजेस, अप या डाउन जा सकते हैं, तो जैसे ही जाते हैं उसके बाद फिर से मार्केट फोर्सेस लग जाएंगी एंड मार्केट फोर्सेस ऑटोमेटिकली उस प्राइस को equilibrium लेवल पे ले आएंगी। तो यहाँ पे वेजेस फ्लेक्सिबल है हमने देखा। तो वेजेस फ्लेक्सिबल से क्या होगा, जैसे ही वेजेस अप जाएंगी, ऊपर जाएंगी, तो वो धीरे धीरे मतलब शॉर्ट रन में वापस नीचे equilibrium पे आ जाएगी और लॉन्ग रन में equilibrium पे ही पहुंच जाएंगी। जो ये चेंजेस है वेजेस और प्राइजेस के, जो हमने पढ़ा वेजेस एंड प्राइजेस फ्लेक्सिबल है, ये सिर्फ शॉर्ट रन में चेंजेस होंगे, लॉन्ग रन में फिर से वो equilibrium पे ही पहुंच जाएंगे, क्योंकि क्लासिकल ने अपनी पूरी अजम्पशन में लॉन्ग रन ही एज्यूम किया हुआ है। तो यहाँ पे हमने देखा जैसे ही हम demand for labour and supply of labour को इक्वेट करते हैं, इक्वल लाते हैं, एक इंटरसेक्ट होता है इसका, तो यहाँ पे equilibrium पॉइंट निकल के आ गया डब्ल्यू हैश पे।
अब फॉर एग्जांपल सपोज करते हैं कि वेजेस हमारी मार्केट में बढ़ गई हैं एंड वो इस लेवल पे आ गई हैं डब्ल्यू वन पे। तो अगर वेजेस बढ़ जाएंगी तो इस केस में क्या हो गया, सप्लाई ऑफ लेबर यहाँ पे ज़्यादा हो गया डिमांड ऑफ लेबर से, डिमांड ऑफ लेबर अब कम है, सप्लाई उसकी ज़्यादा है। तो इस केस में क्या होगा, मार्केट फोर्सेस आ जाएंगी इकोनॉमी में। मार्केट फोर्सेस क्या कि जैसे ही सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी लेबर की, तो सप्लाई ज़्यादा होने से क्या होगा कि वेजेस बढ़ा दी जाए, वेजेस कम कर दी जाएंगी, क्योंकि प्रोड्यूसर अब चाहेगा कि बहुत ज़्यादा सप्लाई आ रही है तो वेजेस हम कम करते हैं ताकि डिमांड लोगों की कम हो जाए। तो यहाँ पे सप्लाई लोगों की कम हो जाए तो वेजेस कम कर दी जाएंगी। तो जैसे ही वेजेस कम कर दी जाएंगी प्रोड्यूसर के द्वारा तो वापस से equilibrium लेवल पे पहुँच जाएंगे। ये जो बढ़ी हुई सप्लाई थी अब वो वापस नीचे आ गई एंड जो डिमांड थी वो तो वाइसा वर्सा है ना, यहाँ पे अगर वेजेस कम हो रही हैं तो वेजेस कम होने से डिमांड बढ़ जाएगी, तो डिमांड इस पॉइंट से इस पॉइंट पे आ गई है, तो वहाँ पे डिमांड बढ़ गई, वेजेस कम होने से प्रोड्यूसर डिमांड बढ़ाएगा एंड अवेलेबिलिटी उनकी कम हो जाएगी, तो सप्लाई कम हो गई, नीचे आ गई वापस equilibrium पॉइंट में। एंड वैसे ही उल्टा केस अगर हम देखें, वेजेस अब मार्केट में नीचे चली गई हैं, मतलब कम हो गई हैं, तो वेजेस कम होने से इस लाइन पे आ गए हम, डब्ल्यू टू पॉइंट पे आ गए एंड इस लाइन पे आ गए हम। इसमें जो है डिमांड फॉर लेबर ज़्यादा आ रहा है, सप्लाई ऑफ लेबर कम आ रहा है। तो जब डिमांड फॉर लेबर ज़्यादा है एंड सप्लाई फॉर लेबर कम है तो प्रोड्यूसर क्या करेगा, मतलब मार्केट फोर्सेस ऑटोमेटिक होता है ये, प्रोड्यूसर क्या करेगा, वेजेस को बढ़ा देगा। जैसे ही वेजेस बढ़ेंगी तो डिमांड से तो इनडायरेक्ट रिलेशन है, तो वेजेस बढ़ने से डिमांड कम होगी। अब डिमांड इतनी है, डिमांड वापस से कम हो जाएगी, डिमांड बढ़ी हुई डिमांड है इतनी एंड वापस से वो कम हो जाएगी। एंड सप्लाई से वो पॉजिटिव रिलेशन है, जैसे ही वेजेस बढ़ी सप्लाई बढ़ गई, तो सप्लाई इस पॉइंट से थी इस पॉइंट पे आ जाएगी, वो सप्लाई बढ़ गई। आप यहाँ पे लेबर के कॉरेस्पॉन्डिंग देखोगे कि यहाँ पे डिमांड पहले इतनी थी लेबर के कॉरेस्पॉन्डिंग से, अब यहाँ पे डिमांड वेजेस बढ़ने से डिमांड बढ़ जाएगी, वेजेस के बढ़ने से डिमांड कम हो गई तो लेबर की डिमांड पीछे आ गई, यहाँ पे लेबर अब कम अवेलेबल हैं। और यहाँ पे अगर जैसे ही देखें सप्लाई का केस, तो वेजेस बढ़ने से पहले इस पॉइंट पे एक आ, हमारा equilibrium पॉइंट पे यहाँ पे आ रहा था हमारा पॉइंट, हम equilibrium पे पहुँचने के लिए अब क्या करेंगे, अब वेजेस को बढ़ा दिया, जैसे ही वेजेस बढ़ी सप्लाई बढ़ गई, तो यहाँ पे अब इस पॉइंट पे हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, मतलब इस पॉइंट पे लेबर अवेलेबल है। तो यहाँ पे ये जो सब होता है क्लासिकल इकोनॉमी में, ये मार्केट फोर्सेस की वजह से होता है। मार्केट फोर्सेस को इन्होंने इनविजिबल हैंड भी बोला है, जो सिर्फ शॉर्ट रन में होते हैं। इनविजिबल हैंड कैसे, वो हमें समझ नहीं आएंगे, हमें दिखेंगे नहीं, पर मार्केट में ऑटोमेटिकली equilibrium अटेन हो जाएगा दोबारा से।
आगे देखते हैं सेकंड है good market equilibrium, goods market या प्रोडक्ट मार्केट equilibrium भी होता है ये। तो इसमें equilibrium आता है सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट के थ्रू। तो saving is equals to investment through rate of interest. अब यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट का इंटरसेक्शन देखेंगे हम, तो सेविंग और इन्वेस्टमेंट इक्वेट करनी चाहिए। अब सबसे पहले हम सेविंग कर्व देखते हैं। तो सेविंग कैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट से रिलेटेड है, तो saving is positive function of rate of interest. जैसे ही रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ता है हम सेविंग्स ज़्यादा करने लग जाते हैं, जैसे ही रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है हम सेविंग कम करने लग जाते हैं। तो यहाँ पे ये अपवर्ड स्लोपिंग बनेगा सेविंग कर्व, तो saving curve rate of interest से पॉजिटिव रिलेटेड है। एंड आगे देखते हैं इन्वेस्टमेंट कर्व। तो इन्वेस्टमेंट कर्व नेगेटिव रिलेटेड है रेट ऑफ इंटरेस्ट से, तो जैसे ही रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है इन्वेस्टमेंट बढ़ जाती है and invest rate of interest बढ़ने से इन्वेस्टमेंट कम हो जाती है। तो यहाँ पे ये डिमांड कर्व की तरह बनेगा, डिमांड फॉर लेबर की तरह डाउनवर्ड स्लोपिंग। जैसे ही रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हुआ इन्वेस्टमेंट हमने बढ़ा दी, तो यहाँ पे investment is a negative function of rate of interest, तो ये अप डाउनवर्ड स्लोपिंग बनेगा, इसका जो स्लोप होगा वो डाउनवर्ड होगा। अब गुड मार्केट equilibrium में हम equilibrium देखते हैं कैसे अटेन होगा। तो supply and sorry savings and investment को इक्वेट करेंगे, savings is equals to investment through rate of interest, rate of interest के थ्रू आएंगी। हमने यहाँ पे वाई एक्सिस पे रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया है एंड एक्स एक्सिस पे हमने सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट ली है। अब सेविंग कर्व अपवर्ड स्लोपिंग है क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट से उसका पॉजिटिव रिलेशन है, and investment curve downward sloping है क्योंकि इसका नेगेटिव रिलेशन है। जहाँ पे ये दोनों इक्वेट करते हैं, इक्वल आते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, वहाँ पे equilibrium पॉइंट आ गया एंड इसी के कॉरेस्पॉन्डिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया, जो कि सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट दोनों में एक कॉमन रेट ऑफ इंटरेस्ट आएगा, जिसको हमने आर हैश नाम दिया है, जिसको आर स्टार जो equilibrium रेट ऑफ इंटरेस्ट है। अब आगे देखते हैं अगर इसमें डिसइक्विलिब्रियम आ जाता है तो हम क्या करेंगे। यहाँ पे भी मार्केट फोर्सेस अपने आप equilibrium में ले आएंगे, क्योंकि क्लासिकल एज्यूम करके ही चल रहे हैं कि हम क्लास आ, हम लॉन्ग रन में प्रोड्यूस कर रहे हैं एंड यहाँ पे मार्केट फोर्सेस होते हैं जो शॉर्ट रन में वापस से equilibrium पे आ जाते हैं, क्योंकि ये सब फ्लेक्सिबल होता है यहाँ पे क्लासिकल के केस में। अब हम देखते हैं इन्वेस्टमेंट, तो इन्वेस्टमेंट हमने बना ली एंड सेविंग्स का पॉजिटिव रिलेशन होता है तो वो मैंने बना ली। तो savings is equals to investment इस पॉइंट पे आ रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये पॉइंट equilibrium हो गया एंड यहाँ पे हमारा जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आ रहा है वो आर स्टार हमने नाम दे दिया। अब जैसे ही रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाता है मार्केट में तो यहाँ पे हम इस लाइन पे आ गए। अब इस लाइन पे क्या हुआ, सेविंग्स ज़्यादा हो गई, इन्वेस्टमेंट कम हो गई। सेविंग्स ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कम, मार्केट फोर्सेज आए, मार्केट फोर्सेज मतलब इनविजिबल हैंड, ऑटोमेटिक हुआ, हमें कुछ नहीं दिख रहा है यहाँ पे। तो वापस से मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो गया। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होने से क्या होगा, इन्वेस्टमेंट के साथ negative relation, rate of interest कम होने से इन्वेस्टमेंट बढ़ जाएगी। तो इन्वेस्टमेंट पहले इतनी थी, इस लेवल पे आ रही थी, अब ये इन्वेस्टमेंट बढ़ के ई पॉइंट पे आ गई तो इस लेवल पे आ गई, इतनी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे इंक्रीज हो गई। तो यहाँ पे फिर से सेविंग्स से रिलेशन देखते हैं तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होने से सेविंग्स भी कम हो जाएंगी क्योंकि पॉजिटिव रिलेशन। तो यहाँ पे रेट ऑफ सेविंग्स का पॉइंट यहाँ पे आ रहा था, rate of interest R one था, अब हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो गया है, आर पे पहुँच गया वापस से, तो यहाँ पे सेविंग्स यहाँ पे क्या हो जाएंगी, कम हो जाएंगी। इस लेवल से अब सेविंग्स इस लेवल पे आ गई तो इतना डिफरेंस यहाँ पे बन गया। एंड इसी के ऑपोजिट अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट मार्केट में कम हो जाता है तो ऑटोमेटिक फोर्सेज आ जाएंगे, मार्केट फोर्सेज आ जाएंगे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट को फिर से बढ़ा देंगे एंड equilibrium पॉइंट पे पहुंच जाएंगे। रेट ऑफ इंटरेस्ट फिर से बढ़ने से क्या होगा, हमारी जो इन्वेस्टमेंट है नेगेटिव रिलेटेड तो वो कम हो जाएगी एंड सेविंग्स जो है वो यहाँ इस पॉइंट पे है वो बढ़ जाएंगी पॉजिटिव रिलेटेड। तो आई होप आपको अच्छे से क्लियर हुआ हो। नेक्स्ट मार्केट देखते हैं हम, Money Market Equilibrium. तो Money Market Equilibrium कैसे निकलता है? अब यहाँ पे एक क्वांटिटी थ्योरी ऑफ मनी होती है। तो क्वांटिटी थ्योरी ऑफ मनी जो फिशर ने दी थी उसकी इक्वेशन क्या होती है, M V is equals to P T. इसी इक्वेशन से यहाँ पे मनी मार्केट में equilibrium निकलता है, M V is equals to P T. यहाँ पे एम क्या है, मनी सप्लाई है, वी क्या है, वेलोसिटी ऑफ मनी है, पी क्या है, प्राइस है एंड टी क्या है, ट्रांजैक्शन को डिनोट किया गया है। तो यहाँ पे मनी सप्लाई इनटू में velocity of money is equals to price and into में ट्रांजैक्शन। यहाँ पे हम फिशर, ये फिशर की इक्वेशन है जो क्वांटिटी थ्योरी ऑफ मनी बोलते हैं फिशर। यहाँ पे हम वी और टी को कांस्टेंट लेके चलते हैं, मतलब velocity of money and transaction constant हो गए। अब इन दोनों के कांस्टेंट होने से क्या हुआ, M is equals to P आ गया, मतलब इसका मतलब क्या है, P is a function of money supply. तो प्राइस डायरेक्टली रिलेटेड है मनी सप्लाई से, तो price is a function of money supply हम बोल सकते हैं। तो जैसे ही मनी सप्लाई में कुछ चेंज आता है उससे प्राइस में चेंज आएगा, क्योंकि मनी सप्लाई इंडिपेंडेंट है पर प्राइस डिपेंड हो गया है मनी सप्लाई पे। तो जैसे ही मनी सप्लाई में इंक्रीज आता है प्राइस में भी इंक्रीज आएगा एंड मनी सप्लाई में डिक्रीज आता है तो प्राइस में भी डिक्रीज आएगा। अब इसका उल्टा नहीं हो सकता क्योंकि price is a function of money supply है, money supply is a function of price नहीं है। तो प्राइस के चेंज होने से मनी सप्लाई में कोई चेंज नहीं आएगा, पर यहाँ पे मनी सप्लाई के चेंज होने से प्राइस में चेंज आ सकता है, वो वो भी पॉजिटिव रिलेटेड है। तो जैसे ही मनी सप्लाई बढ़ेगा प्राइस बढ़ जाएगा, मनी सप्लाई कम होगा प्राइस कम हो जाएगा। और ये इक्वेशन दी थी फिशर ने M V is equals to P T करके। यहाँ पे हम वी और टी को कांस्टेंट लेके चलेंगे तो प्राइस हो गया फंक्शन ऑफ मनी सप्लाई। अब यहाँ पे ग्राफ देखते हैं, यहाँ पे मनी सप्लाई हमने ले ली एम एंड उसी को इंक्रीज कर दिया। जैसे ही मनी सप्लाई इंक्रीज हुई एम से एम वन आ गई, हमारे प्राइस भी कॉरेस्पॉन्डिंगली इंक्रीज हो गए। तो यहाँ पे डायरेक्ट रिलेशन है मनी सप्लाई एंड प्राइसेस का। तो ये हमारी तीनों मार्केट equilibrium की कंप्लीट हो गई है क्लासिकल्स के अकॉर्डिंग। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हुआ हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.